गूगल मैप थो हम सब भी लोग इस्तमाल करते है और आपने भी कभी ना कभी ज़रूर इस्तमाल कर आगँ क्योंकि जो भी लोग गूगल इस्तमाल करते है 88% मेप अगया मिस गुगल ओगम पेशन आए संच और गूगल सब से लिक हैं बलकि आपको बताँगा street view आप कैसे कैसे कर सकते हैं और कौनकों से equipment जो है street view के लिए use होते हैं चलिए कमाल का एपिसोड इसको फटाफट start करते हैं दोस्तों Google street view start हुआ मई 2007 के अंदर और इसका purpose था कि आप actual जगह को देख पाए अभी तक हम Google Maps के अंदर जैसे एक traditional map होता है उस तरीके से हम लोग देखते हैं लेकिन turn by turn navigation करने के लिए हमारे पास जो map आता है लगबग traditional map होता है पहले हमारे पास एक कागस पर होता था लेकिन अब हम उसको digitally देख सकते हैं जिसे मान लिए आप ताजमेल नहीं गए हैं ताजमेल अगर आप गए भी हैं तो आप दोवार इस उसको enjoy करना चाहते हैं तो just map पे आप जाए और ताजमेल type किए ताजमेल type करने के बाद आप आप वहाँ पर एक golden color का आप नीचे golden man देखेंगे आप उसको उठा के drag करके अगर आप रखते हैं उसको उस location पे या ब्लू टिक आपको वहाँ पे नजर आ जाएगी उस पर रखेंगे तो actually आप उस जगे पर पहुंच पाएंगे और enjoy कर पाएंगे उस जगे को और यही नहीं आप step by step उसको आगे बढ़ा आगे ले जा सकते हैं तो आप पूरा का पूरा एक तरह से atmosphere create कर सकते हैं अगर आपने white house नहीं देखा है तो अभी जाएंगे दोस्तों और white house को देखिए ऐसे ही काफी सारे इंडिया के अंदर काफी सारे locations हैं इंडिया पूरा का पूरा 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 से लंडन है आप जाके पूरा का पूरा step by step देख सकते हैं उनको कैसे होता है इस street view और किस तरीके से publish के जाता है गूगल पर आईए मैं detail में आपको बता देता हूँ सबसे पहले जरूरी होता है हमारे पास fish eye lens normal जो हमारे पास cameras होते हैं दोस्तों उनके अंदर हमारे fish eye lens नहीं होता है वहाँ पर हमारे normal lens होता है और जब हम करना चाहते है 360 degree तो हमारे को capture करना पड़ता है काफी सारा जो area है उसके अंदर हमारे को fish eye lens जो use करना पड़ता है कुछ देखने में ऐसा होता है fish eye lens और fish eye lens जब हमारे पास होता है तो हम काफी अच्छे pictures को create कर सकते हैं तो HDR images हम लेते हैं हर एक angle से उसके आदून को हम stitch करते हैं जिससे हम top to bottom या चारो तरफ हम देख सकते हैं उसको stitch करने के बाद काफी अच्छा experience आता है और आपने भी कभी 360 degree वीडियो अगर देखा है नहीं भी देखा तो YouTube पे आप देख सकते हैं आपके phone के अंदर gyroscope sensor होना बहुत जरूरी है इस चीश के लिए तो इस चीश को हम rotate करके देख सकते हैं उपर नीचे die by और step by step हम tap करेंगे तो इसको हम आगे भी ले जा सकते हैं इसके अलावा अगर आपके पास इतने महंगे equipment नहीं है तो आप 360 degree camera भी ले सकते हैं यह छोटा सा camera होता है जैसे मेरे पास अभी यह camera है इसके आप देखें कि दोनों तरफ इसमें lens है और अगर आप इससे on करते हैं comments में लिखेगा दोस्तों क्या आप चाहते हैं 360 degree video या 360 degree आप pictures चाहते हैं तो मैं जरूर आपके साथ शेयर करूँआ कैसे pictures आती हैं कैसे stitch किया जाता है और कैसे इनको google पर publish किया जाता है इसके भी आगे अगर हम जाते हैं अगर हमारे पास equipment नहीं है तो अगर आपके phone में जायरो सकोप sensor और आप explore करना चाहते हैं अपने nearby area को आप अपने phone के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं street view app और उसके बाद आप अपने nearby location में देख सकते हैं कौन कौन से जो businesses हैं या कौन कौन स जो streets हैं अब इंडिया के अंदर streets तो हम नहीं बोल सकते हैं लेकिन कौन कौन से businesses हैं जिनको already Google ने cover कर रखा है और as a virtual tour 360 degree उनको डाल रखा है Google के उपर तो ऐसे में दोस्तों अगर आप जाना चाहते हैं अपने nearby किसी gym के अंदर या salon के अंदर या school के अंदर या colleges या hospital के अं जैसे कि आप देख रहे हैं अभी screen के ऊपर ये एक map है ये nearby का area है और इसके ऊपर जब हम देखते हैं तो ये businesses हैं लाइक माली जी स्कूल है इस school के उपर हम लेके जाते हैं और यहाँ पर हम एंटर करते हैं अब आप देख सकते हैं कि कैसे step by step हम देख पा रहे हैं कि हम आगे बढ़ रहे हैं और पीछे भी आ रहा है ये एवन rotate करके हम देख रहे हैं कि कैसे हम पूरा का पूरा view देख पा रहे हैं तो काफी amazing experience होता ह है तो this is the future of advertisement अगर आप बात करें जैसा कि हम बोलते हैं दोस्तों इंडिया में जो दिखता है वही बिखता है तो यह एक future है आप business को डाल सकते हैं अगर आप एक trusted photographer नहीं है Google के तो आप एक सफायर डाल सकते हैं सफायर के अंदर आप सिरफ एक ही जगे का rotation करके देख सकते ह हैं लेकिन अगर आप बनना चाहते है professional Google trusted photographer तो आपको चाहिए कुछ equipment कुछ खास equipment आपको चाहिएंगे और अगर आप इसके बारे में जानकारी चाहेंगे तो definitely मैं आपको इसके बारे में अगले कुछ वीडियो उसके इंदर बता सकता हूँ और काफी amazing यह product है Google का और कुछ चीजों का इसके नदर Google भी ध्यान रखता है जिसे काफी सारी streets हैं उनको हम cover करते हैं तो Google क्या करता है due to safety and security जैसे मान लिजे कुछ लोग बोलता है कि मेरे को क्यों दिखाया या ऐसा कुछ Google पर भी claim किया सकता है तो normally वो security visions की वैसे face को blur कर देते हैं और अफिर अगर गाड चीज़े जो हैं Google Street View में capture हो जाती है जो काफी सारे वीडियो यूट्यूब में आपको मिल जाएंगे कि कुछ ऐसी चीज़े capture हुई है Google Street View के ओपर भी और दोस्तों जिसका फाइदा होता है थोड़ा बहुत तो उसका नुकसान भी होता है अगर मैं बात करूं तो Google ने कर ल आँगा उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा आपको Google Street View के बारे में कुछ पता चलाओगा और आप explore करेंगे नहीं नहीं जगें Google Street View के ऊपर अच्छा एक चीज़ में आपको बताना भूलिया Google Business View क्या है Google Photos क्या है दोस्तों Google Photos और Google Business View जो है ए बाद ने Google का काफी investment इसके उपर हुआ तो उन्होंने सुचा क्यों ना इसको बिजनस के platform पे लाया जाए तो अब यहाँ पर इंडिया के अंदर businesses के shoot होते है और उनको Google publish करता है अपने platform के उपर ताकि लोग अगर search कर रही है माल लीजे मैं अब search कर रहा हूं कोई gym nearby me fitness center तो fitness center को मैं search करता हूं और उसके बाद मैं देख सकता हूं वहाँ पर जाने से पहले कि वहाँ पर equipment कैसे है कैसा वहाँ पर interior है कैसा decor है even restaurant को भी मैं ऐसे देख सकता हूं तो probability जो है वो enhance हो जाती है और मेरा confidence बढ़ जाता है कि हाँ यह place genuinely देखने में अच्छा है और इसमें काफ आप भी Google Street View को enjoy कीजिए app download कीजिए ऐसे ही interesting videos के लिए बने रही है मेरे channel के साथ मिलता हूं जल्दी आपसे next video के अंदर